Hello everyone, good evening, स्वागत है आप सभी का ऑनलाइन स्टडी में। इस वीडियो में बात करेंगे Bihar SI pre mock test के बारे में, जिसमें फ्रेंड्स 50 MCQ देखेंगे। और मैंने आपको कल बताया था कि कुछ क्वेश्चंस इसका लूसेंट से ऑब्जेक्टिव बुक से होगा और बाकी जो क्वेश्चंस होंगे वो एक्स्ट्रा बुक से होंगे और साथ में करंट अफेयर्स भी हम देखेंगे। तो कुल मिलाकर 50 MCQ देखेंगे जो कि बिल्कुल BPSSC के पैटर्न पे सजाया गया। तो कह सकते हैं कि बिहार SI के लिए आपका ये मॉक टेस्ट होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और बताइए कि कितना स्कोर कर पाते हो। और फ्रेंड्स पूरा सीरियसली होकर के सेट्स को दीजिएगा और बताइएगा कितना आप स्कोर कर पाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि कल का होमवर्क आपका क्या रहने वाला है। 11 अप्रैल का होमवर्क मैं आप दे रहा हूं। फिजिक्स में आपको पढ़ना है इंद्रधनुष, प्राथमिक द्वितीय तरंगे जो है उनको, और साथ में मानव नेत्र के बारे में आप पढ़ेंगे, ठीक है। और टॉपिक्स वाइज में अगर हम बात करें तो इसमें दे रहा हूँ कवक और प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाले जो रोग हैं उनके पढ़ेंगे। कल मैंने आपको जीवाणु और विषाणु के द्वारा होने वाले रोगों के बारे में बताया था, दिया था कि आपने होमवर्क अपना कंप्लीट करेंगे। करंट अफेयर्स में अगस्त 2020 का आप रिवीजन करेंगे अच्छे तरीके से। देखिए करंट अफेयर्स पे आपको ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि SI exams में जो प्री है उसमें आपको करंट अफेयर्स 25 से 30 क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी स्कोरिंग यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो इसलिए करंट अफेयर्स पे ज़्यादा फोकस करें, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस जैन ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है। फटाफट राइट आंसर कमेंट्स करते चलिएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? जैन धर्म में चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है और वो है परिशिष्ट पर्वन, यानी कि राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट मैंने नोट डाउन किया, पढ़ सकते हैं कि प्राचीन भारतीय इतिहास का ज्ञान प्राप्त करने के लिए जैन ग्रंथ भी उपयोगी है। ये प्रधानतः धार्मिक है। इस ग्रंथों में परिशिष्ट पर्वन विशेष महत्वपूर्ण है। भद्रबाहु चरित्र दूसरा जो कि प्रसिद्ध जैन ग्रंथ है जिसमें जैनाचार्य भद्रबाहु के साथ साथ चंद्रगुप्त मौर्य के संबंध में भी उल्लेख मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन ये कह रहा है कि आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? आजीवक संप्रदाय के संस्थापक के रूप में मोखलीपुत्र घोषाल को जाना जाता है। यहाँ पे डी करेक्ट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है। कल की अगर आपने होमवर्क अपना कंप्लीट किया होगा तो मैंने आपको बताया था जीवाणु और विषाणु को पढ़ लीजिएगा। देखिए कौन सा रोग यहाँ पे जीवाणु के कारण होता है, तो जीवाणु के कारण होने वाला रोग यहाँ पे होगा हैजा। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। डेंगू ज्वर, पोलियो और ये चेचक जो होता है ये तीनों वायरस के कारण होने वाले रोग है। क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? बताइए फ्रेंड्स निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है वो जीवाणु के कारण होता है? क्या होगा सही आंसर? तो जीवाणु के कारण यहाँ पे हम कह सकते हैं कि डिप्थीरिया और टाइफाइड, यही दो रोग है जो जीवाणु के कारण होता है, जबकि इन्फ्लुएंजा, रेबीज ये वायरस के कारण होता है। तो सही आंसर यहाँ पे ए और 1 और 2 को टिक करेंगे, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? बताइए कौन सा मिलान गलत है?
क्या होगा सही आंसर? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। जो पीलिया रोग यहाँ पे देख रहे हैं, जिसको हम लोग हेपेटाइटिस के नाम से भी जानते हैं, वो विषाणु के कारण होता है, ना कि जीवाणु के कारण। तो यहाँ पे बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन सही है। भारत का पहला कवक पार्क उत्तराखंड में खोला गया, जो कि बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। इसका उद्घाटन उत्तराखंड के चमोली जिले में किया गया, खोला गया, ये पॉइंट गलत है। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि ये जो पहला कवक पार्क है वो उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में खोला गया। तो यहाँ पे फर्स्ट सही है, इसलिए ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, केवल एक। क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है कि जुलाई 2020 में भूमिहीन किसानों के लिए बलराम योजना की शुरुआत किस राज्य की सरकार ने की थी? बलराम योजना की शुरुआत किस राज्य की सरकार के द्वारा की गई है? तो यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन डी, उड़ीसा की सरकार के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट वन है कि नाफ्टा के बदले नया व्यापार समझौता हाल ही में लागू किया गया, इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। और ये one of the most important questions होगा, VVI है, याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे पहला पॉइंट क्या कह रहा है, मैं आपको बता दूं कि नाफ्टा के स्थान पर USMCA को लागू किया गया, बिल्कुल सही है। अब ये USMCA क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि USMCA के अंतर्गत संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा शामिल है, बिल्कुल सही। यानी कि यहाँ पे जो USMCA देख रहे हैं, United State Mexico Canada agreement होता है, इसलिए यहाँ पे ये बिल्कुल सही है। तो दोनों के दोनों कथन सही होने की वजह से ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ए और बी दोनों करेक्ट है। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से किसने सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र को शुरू किया था? तो बताइए फ्रेंड्स कि सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र को किसने स्टार्ट किया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ऑप्शन यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। और रोज़ाना इसी तरह के 50 MCQ हमारे साथ सेट लगाने के लिए जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। अगला प्रश्न है कि 200 वोल्ट के एक वोल्टता जनित्र को 40 वाट के बल्ब से जोड़ा गया, तो बल्ब में प्रवाहित धारा का मान क्या है? यानी आपको जो धारा है आई की वैल्यू बताना है, क्या होगा। देखिए यहाँ पे क्या क्या गिवन है, अगर हम यहाँ पे देखें तो भी दिया गया 200 वोल्ट, ठीक है 200 वोल्ट, और यहाँ पे P जो कि शक्ति पावर दिया गया हमारे पास 40 वाट, ठीक है 40 वाट दिया गया। तो कैसे निकालेंगे, हमारे पास एक फार्मूला होता है P बराबर VI। अब यहाँ से निकाल सकते हैं, देखिए P कितना है 40, ठीक है P को 40 मैंने रखा और यहाँ पे 200 I हो गया। I को यहाँ पर I की वैल्यू अगर निकालेंगे तो 4/20 यानी 1/5, और 1/5 का मतलब कितना होगा 0.2 एम्पियर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है। अगला प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है कि छुई मुई की पत्तियां दर्शाती हैं, छुई मुई की जो पत्तियां होती है वो दर्शाती हैं किस प्रकार की गति को दर्शाती है? कंपानुकुंचन गति को दर्शाती है, यहाँ पे डी करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि रक्त समूह का आविष्कार किसने किया, या फिर कह सकते हैं कि रक्त समूह की खोज किसने की थी?
तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, रक्त समूह की खोज की गई थी कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा, यानी कि डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, कार्ल लैंडस्टीनर। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि किसने अकबर को जिला ए इलाही एवं फर ए इजदी कहा था? किसने कहा था? तो अबुल फजल ने कहा था। यहाँ पे ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि कौन सा वेद वेद त्रयी का भाग नहीं है? मैंने आपको बताया था कि वेद त्रयी क्या होता है। वेद त्रयी हम उसको कहते हैं जो प्रारंभ के तीन वेद हैं, यानी कि ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, जो स्टार्टिंग के तीन वेद हैं इनको कहा जाता है वेद त्रयी। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट होगा, अथर्ववेद इसके अंतर्गत नहीं आएगा, डी करेक्ट है। डॉक्टर हवा के नाम से जानी जाती है, डॉक्टर हवा के नाम से जानी जाती है। तो क्या होगा सही आंसर? डॉक्टर हवा के रूप में हम लोग किसे जानते हैं? हरमट्टन। यहाँ पे बी करेक्ट होगा, केवल और केवल दो, हरमट्टन को। नेक्स्ट वन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संक्रामक रोग है? देखिए ध्यान दीजिएगा, संक्रामक रोग अगर हम बात करें तो क्षय रोग और चेचक जो कि संक्रामक रोग है, तो 2 और 3 को टिक करेंगे। यहाँ पे सी बिल्कुल सही आंसर है, 2 और 3। अगला प्रश्न है कि भारत के निम्न वायसरायों में से किसके काल में Indian penal code, Indian procedure code और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड पारित किए गए थे? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग के समय में। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? शहादत खां, जिनको हम लोग बुरहान उल मुल्क की उपाधि भी इनको दी गई थी। यहाँ पे बी करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से किसने मीर कासिम तथा सिराजुद्दौला के साथ मिलकर के अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी पर युद्ध घोषित किया और वे बाद में बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुए? कौन है? तो वो कह सकते हैं शाह आलम द्वितीय। यहाँ पे एक पॉइंट्स था बक्सर का युद्ध, ठीक है, ध्यान दीजिएगा बक्सर का युद्ध। तो बक्सर का युद्ध हुआ कब था ये भी पूछा जा सकता है। तो बक्सर का युद्ध 1764 में, और कब 1764 में? तो 22 अक्टूबर को, ये ध्यान रखिएगा 22 अक्टूबर 1764 को। चलिए अगला प्रश्न कि सारनाथ में बुद्ध का जो प्रथम प्रवचन था क्या कहलाता है? सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? तो प्रथम प्रवचन को हम लोग कहते हैं, राइट आंसर होगा यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा धर्म चक्र प्रवर्तन। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, धर्म चक्र प्रवर्तन। जो प्रथम उन्होंने प्रवचन दिया था उसको कहा था धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है। अगला प्रश्न नेक्स्ट वन है कि गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ पर की गई थी? गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ पे की गई थी? तो ये की गई थी वैशाली में। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि बुद्ध ने अपने जो प्रिय शिष्य थे आनंद के कहने पर वैशाली में बौद्ध संघ में भिक्षुणी संघ के रूप में प्रवेश की अनुमति दी थी, यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न कह रहा है कि खगचंद जेदा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? खगचंद जेदा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये सिक्किम में स्थित है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। सूची 1 को सूची 2 के साथ सुमेलित करना है।
एक तरफ राष्ट्रीय वन, दूसरा इसका राज्य। तो चलिए एक एक करके मैच करके देखते हैं कौन किसके साथ सही तरीके से मैच होगा। देखिए कांगेर घाटी राष्ट्रीय वन की अगर बात करें तो ये पड़ता है छत्तीसगढ़ में, ठीक है, यानी ए का फर्स्ट के साथ दो जगह मिल रहा है। उसी तरह से हम देखें तो नागरहोल जो राष्ट्रीय वन है ये कर्नाटक में पड़ता है, यानी बी का 4 के साथ। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाता है। कुगती वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि बहुत बार पूछा गया, इसको याद रखेगा, हिमाचल प्रदेश में कुगती वन्य जीव अभ्यारण्य, सुल्तानपुर पक्षी जो कि हरियाणा में पड़ता है। तो कुल मिलाकर ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न कि 2001 से 2011 में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य मेघालय, दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य? देखिए 2001 से लेकर के 2011 में जो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जो राज्य रहा वो मेघालय रहा, लेकिन दूसरे स्थान पर बात करें तो दूसरे स्थान पर कौन था? तो करेक्ट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश अगर यहाँ पे मेघालय की बात करें तो मेघालय 27.9%, ठीक है, 27.9% के साथ वृद्धि रहा। जबकि अगर दूसरे स्थान पर अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो ये 26% रहा। जबकि तीसरे स्थान पर कौन था? तीसरे स्थान पर बिहार रहा था, ठीक है, बिहार। और ये कितना प्रतिशत? तो 25.9%। तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग अग्निशामक यंत्र में किया जाता है? अग्निशामक यंत्र में हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे करेक्ट होगा, केवल और केवल एक, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट वन है कि मातोश्री पुस्तक किस लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा लिखी गई है? मातोश्री जो पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? और ये करेक्ट आंसर होगा सुमित्रा महाजन, ठीक है, सुमित्रा महाजन करेक्ट आंसर है। सिंधु घाटी सभ्यता में जो कालीबंगा है निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध था? कालीबंगा किसके लिए प्रसिद्ध था? राजस्थान में पड़ता है, राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि कालीबंगा जो प्रसिद्ध था और राइट आंसर होगा मिट्टी के पात्र, ठीक है, मिट्टी के पात्र यहाँ पे करेक्ट होगा। और भी अगर हम चीज़ें देखें तो जैसे कि जोते हुए हल का साक्ष्य यहीं से मिला, जोते हुए खेत के, ठीक है, जोते हुए खेत का साक्ष्य, और उसी तरह से नक्काशीदार ईंटों का साक्ष्य भी यहीं से मिला, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न कि कैलिबर किस खेल से संबंधित है? कैलिबर जो किस खेल से संबंधित है? शूटिंग से संबंधित है, ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन है कि पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। Right answer will be option A, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी अल्प अधिकार की एक सामान्य विशेषता है? अल्पाधिकार की एक सामान्य विशेषता। तो अल्पाधिकार के अंतर्गत अगर हम देखें तो अल्प विक्रेता अधिक क्रेता यहाँ पे करेक्ट होगा। अल्पाधिकार के अंतर्गत क्या होता है? अल्प विक्रेता अधिक क्रेता। वस्तु का संवेग किन कारकों पर निर्भर करता है? वस्तु का संवेग किन कारकों पर निर्भर करता है?
तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, वस्तु का संवेग यानी कि P बराबर क्या होता है, mv, momentum equal to mass गुने वेलोसिटी। तो हम कह सकते हैं कि वस्तु के द्रव्यमान और वस्तु के गति दोनों पर निर्भर करेगा। तो 1 और 2 करेक्ट होगा, right answer will be option B. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न कि भगवान जिन्होंने हमें जीवन दिया उसी समय हमें स्वतंत्रता भी दी, किसने कहा था? ये बात किसने कही थी? ये बात कही गई थी जेफरसन के द्वारा। सी करेक्ट आंसर है जेफरसन। नेक्स्ट वन की भारतीय संघ कौन से देश के संघ के सदृश है? भारत में संघात्मक जो है वो कहाँ से लिया गया? तो ये कनाडा के संविधान से, यानी कि सदृश किसके? तो कनाडा से। डी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए कला, साहित्य, विज्ञान आदि क्षेत्रों में 12 सदस्यों को मनोनीत करने की व्यवस्था भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये अनुच्छेद 80 के अंतर्गत आता था। राइट आंसर को ऑप्शन सी। ठीक है, देखिए नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि संविधान का अनुच्छेद 312 राज्यसभा को निम्नलिखित में से किसका अधिकार प्रदान करता है? 312। तो आर्टिकल 312 का हम जो बात करें तो एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाएं सृजन करने का जो अधिकार है सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा को, और ये अधिकार 312 के तहत दिया जाता है। नेक्स्ट वन, किस अधिनियम ने चाय और चीन के साथ व्यापार में दो अपवादों के साथ कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया था? ध्यान दीजिएगा, दो अपवादों के साथ कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया था, चाय और चीन के साथ। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा चार्टर एक्ट 1813। ध्यान रखिएगा, अगर हम बात करें 1833 तो इसके तहत चीन के साथ जो ये चाय का व्यापार था इसको भी पूरी तरह से समाप्त किया गया था, लेकिन यहाँ पे अपवादों में यानी कि इसको छोड़ करके बात की जा रही थी। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी। ठीक है, अगला प्रश्न कि किस युद्ध की शुरुआत बेसिन की संधि से हुई थी? किस युद्ध की शुरुआत बेसिन की संधि से हुई थी? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा बेसिन की संधि, दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध। दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध बेसिन की संधि के तहत शुरू किया गया था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि गुप्त युग के निम्नलिखित शिलालेखों में से कौन सा स्कंदगुप्त से संबंधित नहीं है? स्कंदगुप्त से संबंधित नहीं है। एरड़ शिलालेख की बात करें तो ये स्कंदगुप्त से संबंधित नहीं है, इसका संबंध समुद्रगुप्त से होता है। फिरोज शाह तुगलक द्वारा एक नया कर जो सिंचाई कर लगाया गया था, और वो कितना था, पद का कितना भाग होता था सिंचाई कर? तो सिंचाई जो कर था वो 1/10 भाग हुआ करता था। बी करेक्ट होगा। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जो किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है?
पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के अंतर्गत आता है, यहाँ पे डी करेक्ट होगा। फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को जल्दी से लाइक ज़रूर कर दें। अगला प्रश्न कि हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने पेड़ लगाओ पेड़ लगाओ और पर्यावरण बचाओ अभियान की शुरुआत की थी? पेड़ लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान की स्टार्टिंग किसके द्वारा की गई थी? तो करेक्ट आंसर है दिल्ली। ठीक है, दिल्ली। पढ़ सकते हैं कि दिल्ली में प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए दिल्ली सरकार 31 लाख पेड़ लगाने की तैयारी कर रही है। 10 जुलाई से 26 जुलाई तक चलने वाले जो पौधारोपण अभियान था, इसके अंतर्गत पेड़ लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान नाम दिया गया था। ठीक है, 2020 की बात है। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी को ग्रेट इमिग्रेट्स 2020 का पुरस्कार दिया गया? इमिग्रेट्स 2020 का पुरस्कार दिया गया, तो बी करेक्ट आंसर है प्रोफेसर राज चेट्टी और यहाँ पे सिद्धार्थ मुखर्जी, यानी कि ऑप्शन सी को टिक करेंगे, उपयुक्त सभी। ठीक है, राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि किस राज्य सरकार ने बुनकरों के लिए राहत योजना नेकर सम्मान योजना शुरुआत की है? नेकर सम्मान योजना की स्टार्टिंग किस राज्य के सरकार के द्वारा की गई है? तो कर्नाटक के सरकार के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था, नेकर सम्मान योजना। देखिए हम यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं कि कर्नाटक सरकार ने बुनकरों के लिए राहत योजना नेकर सम्मान योजना शुरू करने की घोषणा की है। राज्य सरकार ने इस कार्यक्रम के अंतर्गत 10.96 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की है। राज्य सरकार के अनुसार रेशम, कपास, ऊन और अन्य हथकरघा बुनकरों को इस योजना के योग्य होंगे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में जासूसी उपग्रह ओफेक 16 का प्रक्षेपण किया? ओफेक 16 का प्रक्षेपण जो कि किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया हम कह सकते हैं इजराइल के द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, इजराइल। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को एक राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अपग्रेड करने का निर्णय लिया? तो ये करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे सही आंसर होगा असम। ऑप्शन बी को टिक करेंगे, असम। नेक्स्ट वन देखिए, बोथनिया की खाड़ी दो देशों के बीच स्थित है, उनमें से एक जो है फिनलैंड, तो दूसरा देश कौन सा है? बोथनिया की खाड़ी फिनलैंड और किस देश के बीच स्थित है? स्वीडन के बीच। ठीक है, स्वीडन के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लौह चुंबकीय पदार्थों के भीतर परमाणुओं की असंख्य अतिसूक्ष्म संरचनाओं को क्या कहा जाता है? तो इनको हम लोग डोमेन के नाम से जानते हैं। सी करेक्ट होगा, डोमेन। नेक्स्ट वन कह रहा है कि जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करेगा? जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करेगा? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न की कैमरून जो है और मेरिनो निम्नलिखित में से किसकी नस्ल है? कैमरून और मेरिनो जो है किसकी नस्ल है?
तो सही आंसर यहाँ पे भेड़ का टिक करेंगे, ऑप्शन बी, भेड़ की नस्लें कैमरून और मेरिनो। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन शीतोष्ण कटिबंधीय घास की भूमि है? शीतोष्ण कटिबंधीय, तो वेल्ड जो होता है वो शीतोष्ण कटिबंधीय घास की भूमि है, जबकि स्वाना जो उष्ण कटिबंधीय है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो देखिए फ्रेंड्स 50 MCQ हम लोगों ने कवर किया। I hope कि वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए और इसी तरह के रोजाना अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए। क्यूज का क्वेश्चन ये है कि विजन 2020 फॉर इंडिया दस्तावेज किससे संबंधित है? करेक्ट आंसर कमेंट्स करके बताइएगा। तो हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.